आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello guys, question आपके पास में a sum of rupees 810 is divided into two part in such a way that the interest of the first part at 4% for 3 year is equal to the on second part at 5% for 3 year. Find the two part of the sum. तो यहाँ पे देखो क्वेश्चन में गिवन क्या है, 810 रुपए दो भाग में बांटे जाते हैं और उसको इंटरेस्ट पे लगाया जाता है, ठीक है, कितने 4% से और 3 ईयर के लिए, और वो सेम इक्वल होता है किसके 5% से 3 ईयर के लिए, ठीक है। तो आपको क्या करना है, जो पार्ट्स है वो कैलकुलेट करना है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए 810 रुपए हैं और उसको दो भागों में बांटा गया, जैसे हम एक को बोलते हैं एक्स और दूसरे को क्या है आपका 810 माइनस में एक्स में होगा, ठीक है। तो एक को यदि 4% से 3 ईयर के लिए है तो दूसरा किससे है 5% से, ठीक है। तो यहाँ पे आपके पास में सिंपल इंटरेस्ट का फॉर्मूला लगाएंगे, तो सिंपल इंटरेस्ट का फॉर्मूला क्या होता है, simple interest is equal to में प्रिंसिपल इंटू में रेट इंटू में टाइम अपॉन में 100, ठीक है। तो यहाँ पे दोनों, दोनों केस में इंटरेस्ट क्या सेम है, ठीक है। तो आप ये यूज करते हैं, क्या होगा, प्रिंसिपल क्या है यहाँ पे एक्स होगा, ठीक है, रेट कितना है 4% इंटू में टाइम कितना है 3 ईयर अपॉन में 100 इज इक्वल टू में किसका होगा, इज इक्वल टू में ये प्रिंसिपल कितना है 810 माइनस में एक्स इंटू में रेट कितना है 5% है, टाइम है आपका 3 ईयर है, ठीक है। तो यहाँ पे भी टाइम सेम है तो 100 से यहाँ पे कर देते हैं। तो यहाँ पे देखिए 100 से 100 कैंसिल आउट हो जाएगा, 3 से ये 3 कैंसिल आउट, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा four x is equal to में 5 से मल्टीपल करते हैं इसको, तो क्या हो जाएगा आपके उसमें 0, 5 वन जा 5, 5 एट जा 40, तो ये क्या आएगा 4050 माइनस में पाँच एक्स, ठीक है। तो ये पाँच एक्स इधर जाएगा तो क्या हो जाएगा आपके उसमें प्लस हो जाएगा, तो फोर एक्स प्लस में फाइव एक्स इज इक्वल टू में 4050, तो आपके पास में क्या आ जाएगा nine x is equal to में nine x is equal to में 4050। तो अब इसको एक्स इज इक्वल टू में क्या आ जाएगा, एक्स इज इक्वल टू में 4050 अपॉन में 9, तो 9 से डिवाइड करते हैं तो नौ चौके छत्तीस, तो क्या बचेगा चार, नौ पंचे पैंतालीस। तो आपके पास में x जो होगा आपका कितना आ गया x इज इक्वल टू में 450, ठीक है। तो यदि आपके पास में x की वैल्यू होगी, जो पहला पार्ट आ गया आपके पास में कितना ये x इज इक्वल टू में 450, तो दूसरा पार्ट कितना होगा 450 माइनस कर देंगे, तो देखे तो 810 माइनस में 450, ठीक है। तो क्या आ जाएगा 0, ग्यारह से पाँच गए छः, सात में से चार गए तीन, मतलब 360। तो दोनों पार्ट आपके पास में आ गए, तो आंसर क्या होगा आपका 450 and 360 is the right answer. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।